तो देखो यार, Better Call Saul इस सीरीज का रिव्यू मैं ऑलरेडी कर चुका हूं। एक साल पहले मैंने इस सीरीज को देखा था, तब मैंने इसका रिव्यू किया था। उसके मैंने तब तीन सीजन देखे थे। हालांकि मैं इसके छह के छह सीजन देख चुका था, लेकिन कुछ टाइम की वजह से या फिर कुछ और रीजन की वजह से मैं इसका कंप्लीट रिव्यू नहीं कर पाया। लेकिन अब इससे बढ़िया मौका क्या हो सकता है, मतलब जब ये सीरीज जो है वो ऑफिशियल हिंदी ऑफिशियल के अंदर रिलीज हो चुके हैं। पहले ये इंग्लिश में आया करती थी, उसको इंग्लिश में ही मैंने देखा है। अब आपके बारे आपको मतलब नहीं पता है इस सीरीज के बारे में, भाई इसकी स्टोरी क्या है, इसमें क्या क्या हमें देखने को मिलने वाला है, कितनी इंटरेस्टिंग है या नहीं है, इन तमाम बातों को हम अच्छे से इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हालांकि कोशिश करूंगा कि वीडियो ज़्यादा लेंथी ना बने, अगर बन भी गई है तो कोई ना एक और वीडियो इसके ऊपर हम बना डालेंगे। अब यहाँ पर जब मैंने इस सीरीज को देखना शुरू किया, इसका एक एपिसोड जब हिंदी में आया, मुझे लगा कि यार एक एपिसोड के बारे में क्या ही डिस्कस करें, कम से कम इसका फर्स्ट सीजन यानी इसके जो दस एपिसोड हैं वो रिलीज तो हो जाएं सारे के सारे। अब इसमें ऐसा क्या हो रहा है कि ये जो सीरीज जब रिलीज होना स्टार्ट होती है हिंदी डब के अंदर, तो इसका एक एक एपिसोड एक ही दिन आता है। मतलब ऐसा नहीं है कि एक ही दिन के अंदर इस पूरी सीरीज को रिलीज कर दिया गया हो, नहीं, इसका हिंदी ऑफिशियल जो डब है वो एक दिन के अंदर मतलब रात के दस बजे इसको रिलीज किया जाता है। अभी फिलहाल में इसके सारे के सारे जो फर्स्ट फर्स्ट सीजन के दस एपिसोड इसके रिलीज किए जा चुके हैं। इंग्लिश में देखने के बावजूद भी मुझे लगा कि यार इसका हिंदी जो ऑफिशियल वर्जन आया है उसके बारे में तो यार डेफिनेटली इसमें बात करनी चाहिए, क्योंकि इंग्लिश में हमें भले ही समझ में आ जाती है, लेकिन हिंदी का मजा अपना अलग ही होता है। हमारी भाषा के अंदर जब इसको सुनते हैं तो एक अलग ही मजा आता है। तो मेन जो मकसद है इस वीडियो को बनाने का वो तो ये है कि भाई हिंदी जो इसका वर्जन आया है वो कितनी अच्छी है, मतलब हिंदी डबिंग कितनी बढ़िया की गई है, या फिर जो करेक्टर है उनके ऊपर जो वहां पर हिंदी वॉइस आर्ट मतलब वॉइस आर्टिस्ट जो है वो उन्होंने उनके ऊपर वॉइस सूट कर रही है या नहीं कर रही है, इन चीज़ों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ा बहुत कहानी के बारे में हम जानेंगे। अब जब मैं इस जब इसका फर्स्ट एपिसोड देखा था तो मैंने पाया कि यूट्यूब के ऊपर कुछ यूट्यूबर्स हैं जो इसका फर्स्ट एपिसोड देखते ही आ जाते हैं एक अलग ही थंबनेल लगाकर कि कितनी बढ़िया कहानी है, कितना बढ़िया चीज़ आ गया। भाई साहब, पहले आपने क्या इंग्लिश वर्जन देखा है? क्या आपको पता है इसकी सीरीज की कहानी क्या होने वाली है? या आप बार इसके बारे में जानते ही हैं कि क्या इसके अंदर स्टोरी है, किसके बारे में दिखाया जा रहा है? मेरा कहने का मतलब ये है कि देखो यार, कोई भी सीरीज जो है वो कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, आप उसको फर्स्ट एपिसोड में तो बिल्कुल भी जज नहीं कर पाओगे अच्छी है या बुरी है, उसके अंदर क्या कहानी होने वाली है। उस दिन मतलब जिस जिस दिन इस सीरीज का फर्स्ट एपिसोड आया था, दस एपिसोड की पूरा फर्स्ट सीजन है, लेकिन लोगों ने एक एपिसोड देखते ही यहाँ पर इसका रिव्यू करना स्टार्ट कर दिया। मैं इसलिए बता रहा हूं मेरी प्यारी भोली जनता, देखो किसी के फेक रिव्यू में मत आना। खैर इस सीरीज की कहानी के ऊपर आते हैं। ब्रेकिंग बैड करके अगर आपने सीरीज देखी है तो आप इस सीरीज को देखे बगैर नहीं रह सकते, क्योंकि उसी की एक शाखा है ये सीरीज, मतलब उसी में से निकली हुई है, उसी में जो एक करेक्टर आता है सोल का, उसी से ही मतलब ये पूरी सीरीज बनाई गई है। जिमी मैकगिल जो है वो मेन किरदार जो है इस सीरीज का, उसके बारे में यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि उसकी लाइफ में क्या क्या प्रॉब्लम है, वो स्ट्रगल, वो कैसे उनसे निपटता है, ये सारी चीजें हमें देखने को मिलती हैं। देखो बहुत कुछ है बोलने को, मैं बोल सकता हूँ, लेकिन देखो यार, इसका भी फर्स्ट सीजन ही आया है, मैंने इसके छः के छः सीजन ऑलरेडी देख रखे हैं। अब कहीं ऐसा ना हो कि मैं आपके सामने कोई ऐसी बात बोल दूं जो आपने अभी तक नहीं देखी हो और फिर आपको वो पता चल जाए, वो स्पॉइलर वाली बात आ जाए। मतलब मैं बता दूं कि कौन मरने वाला है, कब मरने वाला और कैसे मरने वाला है, तो ये थोड़ी बहुत गलत चीज़ हो जाएगी। हालांकि जब इस सीरीज़ का छः के छः सीजन हो जाएंगे कंप्लीट, तो मैं इसको अलग से मैं डेफिनेटली करेंगे, क्योंकि अब हिंदी में आ गई है तो हिंदी का एक अलग ही मजा है और मतलब इसका रिव्यू करने में और ज़्यादा मज़ा आने वाला है। जब मैंने इसका रिव्यू किया था तब तो इंग्लिश में ही किया था, अब सोच रहे हैं कि इसका या तो कंप्लीट हो जाए ये सीरीज़ तब इसका रिव्यू करें, या फिर जब इसका सेकंड सीजन खत्म हो जाएगा तब इसका रिव्यू करें। देखते हैं, अगर व्यूज अच्छे गए, इसके ऊपर थोड़े बहुत पैसे बन गए तो एक और वीडियो बनाने में क्या ही जाता है। जिमी मैकगिल जो एक लॉयर है, उसकी लाइफ में क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, उसकी कहानी हमें देखने को मिल रही है, उसका करेक्टर डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रहा है। उसके अलावा जो माइक, जो आपने ब्रेकिंग बैड के अंदर जो एक गन मैन होता है, उसकी कहानी हमें देखने को मिलती है। बहुत सारी चीजें हमें इस सीरीज के अंदर दिखाई जाती हैं और ऐसा नहीं है कि ये सीरीज उसका स्पिन ऑफ है, मतलब उसका एक पार्ट है ब्रेकिंग बैड का, तो बस ऐसे ही इसको बना दिया, इसके ऊपर कोई फोकस नहीं किया, बिल्कुल भी नहीं भाई साहब, बहुत अच्छे से डिटेल से इस सीरीज को बनाया गया है। और शायद कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि यार देखो यार, इसमें एक लॉयर की ही कहानी देखने को मिलने वाली है, तो इसमें इंटरेस्टिंग ऐसा है ही क्या, हमें क्या ही मिल जाएगा इस सीरीज को देखने पर। तो उसका जवाब है आपको एंटरटेनमेंट मिल जाएगा। आप इसके एक बार दो या तीन एपिसोड एक बार ट्राई करके देखिए, आप इसको पूरी देखे बिना रह ही नहीं पाओगे। मतलब इसके जो दस एपिसोड आए हुए हैं उसको आप देखे बगैर मतलब ऐसा लगेगा यार इसके एपिसोड देख लें, इसका अगला एपिसोड में क्या होने वाली है, ये कहानी कैसे आगे बढ़ने वाली है। हालांकि जब मैंने इसका रिव्यू किया था ना, तो मैंने इसके तीन सीजन ही देखे थे। वो मैंने सोचा था कि यार इसका फर्स्ट सीजन देखने के बाद रिव्यू करूं, लेकिन इतनी ज्यादा मेरे अंदर क्यूरियोसिटी जग गई थी इस सीरीज का फर्स्ट सीजन देखने के बाद, मैं सेकंड सीजन देखे बगैर नहीं रह पाया था। फिर मैंने लगातार ही उसका थर्ड सीजन देख लिया था, मैंने फोर्थ सीजन भी लगभग हाफ कंप्लीट कर लिया था तब। तो इतना ज्यादा इसके अंदर मेरा क्रेज या फिर इंटरेस्ट बन गया था। अब आप जब सबके सामने जब ये हिंदी में तो और ज्यादा इंटरेस्ट ये बनाने वाली है, डेफिनेटली बनाएगी। और अब कहीं बोले कि यार आप तो अतिशयोक्ति कर रहे हो इस सीरीज को लेकर, आपको पसंद आ गई तो जरूरी नहीं कि सबको पसंद आए। हाँ ऐसा हो सकता है, मुझे पसंद आए, शायद किसी को पसंद आए या ना, ये तो सारी चीजें मतलब ये चलती रहती हैं, सबका मतलब इंटरेस्ट एक तरफ नहीं हो सकता, सबके अलग अलग इंटरेस्ट हो सकते हैं। लेकिन मैं तो एक कोई अतिशयोक्ति नहीं कर रहा हूँ, मतलब मुझे ये पसंद है इसलिए मैं अपनी पसंद जाहिर कर रहा हूँ, ऐसा समझ लो। तो मैंने इसको दोबारा क्यों देखा, ऑब्वियसली रीजन है इसका हिंदी वर्जन आ जाना। तो हिंदी ऑफिशियल जो वर्जन है वो कैसा है, अच्छा है या बुरा, उसके बारे हम चर्चा करें तो देखो इसके जो हिंदी डबिंग है वो वर्ड टू वर्ड करने की कोशिश की गई है। इसका मतलब ये हुआ कि नीचे सबटाइटल मैंने ऑन करके देखे तो जो उसका मीनिंग बन रहा था वही मीनिंग मतलब हिंदी में हमें बताया जा रहा था। कोई भी फालतू का रेफरेंस हम देखते हैं ना कि कुछ ऐसे डबिंग हमने देखे हैं बॉलीवुड के अंदर कि कोई कहाँ मूवी आती है, नई नई मूवी आती है तो उसका डबिंग ऐसा कर देते हैं कि यार इतना घटिया एक्सपीरियंस रहता है, बोल कुछ रहा होता है मतलब वो कुछ और निकाल देंगे। जैसे डेडपुल 2 आपने देखी हो तो उसकी जो डबिंग है मुझे आज तक की सबसे वाहियात डबिंग लगी है। तो ऐसा इसके अंदर नहीं है, जो मीनिंग है वही आपके सामने बताया गया है। अब कैरेक्टर के ऊपर जो वॉइस आर्टिस्ट के द्वारा वॉइस दी गई है वो कैसी लगी, देखो माइक का जो कैरेक्टर है उसके ऊपर जो वॉइस दी गई है वो मुझे अच्छी लगी, लेकिन जेमी जिमी मैकगिल का जो कैरेक्टर है उसके ऊपर जो वॉइस आर्टिस्ट है मुझे वो कहीं ना कहीं जची नहीं, मुझे पसंद नहीं आई। रीजन ये भी हो सकता है क्योंकि यार देखो मैंने इसके छह सीजन देखे हैं तो छह सीजन में मुझे उस इंसान की वॉइस और जो ओरिजिनल वॉइस है उसकी आदत पड़ चुकी थी, शायद ये भी हो सकता है। और मैं भी इसका फर्स्ट सीजन ही देखा है, इसके सेकंड थर्ड फोर्थ ये जब सारे सीजन देखूंगा तो शायद मुझे लगे कि यार हाँ यार इसकी वॉइस काफी ज्यादा अच्छी है। फिर से बता दूं, देखो यार मैं बहुत ज्यादा चीजें इसके अंदर बोल सकता हूँ, इसका करेक्टर डेवलपमेंट, कहानी के अंदर जो डिटेलिंग की गई है, या फिर इसके अंदर जो लॉजिक है, या फिर हम जो रियलिस्टिक जो ये सीरीज या फिर ये पूरी सीरीज जो बनाई गई है, ब्रेकिंग बैड हो गई या बेटर कॉल सॉल हो गई, ये सारी चीजें बहुत अच्छे से बात करने के लिए बनती हैं। लेकिन क्या करूं, टाइम का अभाव है, वीडियो ज्यादा लेंथी नहीं कर सकता, इसलिए इसको यहीं पर एंड करने की मैं कोशिश कर रहा हूं। तो मेरी तरफ से तो देखो इसको मैं देना चाहूंगा नाइन आउट ऑफ टेन, जो मैंने ऑलरेडी इसको बहुत एक साल पहले दिया था। अब एक स्टार क्यों नहीं दिया, क्योंकि यार नजर ना लग जाए, ऐसा इसलिए समझ लो। अगर आप लोगों ने इसको नहीं देखा है तो एक बार जरूर ट्राई करना, धक्के से ही कह रहा हूँ, मतलब ट्राई करो तो सही यार, कुछ अच्छा देखने को मिलने वाला है। ये वाहियात जो सीरीज आई हुई थी बॉलीवुड की या मूवी जो आपने बड़े मियाँ छोटे मियाँ कर देखी होगी, तो उससे आपको कहीं ना कहीं रिलीफ मिल जाएगा। और जब इसका सेकंड सीजन आएगा तो कोशिश करेंगे भाई उसके बारे में भी हम चर्चा करें। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। अगर हाँ आपने अगर ये सीरीज देखी है, इसका हिंदी वर्जन देखा है, इंग्लिश में तो काफी लोगों ने देख लिया होगा, आपने अगर हिंदी वर्जन देखा है तो प्लीज कमेंट करना, अगर नहीं देखा है तो एक बार ट्राई करें, और जिन्होंने इंग्लिश में देखा है तो वो भी कमेंट कर दो यार, वैसे भी खाली पड़ा रहता है। तो बस आज के लिए इतना था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।